Hello friends, welcome to my YouTube channel technical automobile service. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो कि आपने सुना होगा कि फर्स्ट और सेकंड gear जो है उस वो हार्ट की problem है, यानी कि वो क्या है, गियर शिफ्टिंग जो है बहुत मतलब कि अटक जाती है कि जैसे हम उसको gear को डालते हैं तीसरे gear से दूसरे gear में करते हैं या दूसरे gear से पहले gear में करते हैं तो gear जो है वो डलता नहीं है, वो क्या करता है वहाँ भी अटक जाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसका जो जो प्रोसेस है वो सब कुछ आज आपको मैं बताता हूँ। आपके सामने अभी gear खोलकर उसके जो है रिंग डलते हैं वो आपको बताऊंगा, उसकी कॉस्ट कितनी है और कैसे डलते हैं। चलो तो अभी हम इसको देखते हैं कि कैसे कैसे इसको हम ओपन कर रहे हो। मैं थोड़ी सी वीडियो क्या कर रहा हूँ, थोड़ी थोड़ी फॉरवर्ड कर रहा हूँ, क्योंकि वैसे तो बहुत टाइम लगता है इसको gear को ओपन करने में, तो वो फिर बहुत लंबी हो जाती वीडियो, तो इसलिए मैं थोड़ा इसको स्पीड बढ़ा रहा हूँ तो आपको बताता हूँ। देखिए आप पहले आप ये सभी जो है इसकी गरारी ऊपर वाली वो निकाल लेनी है, रिंग निकाल लेनी है। बाद में आपको धीरे धीरे बताऊंगा कि कौन सी जो शाफ्ट है जिसमें वो रिंग होते हैं तो कौन से रिंग चेंज करने होते हैं। ये देखिए ये लॉक है इसका, वो भी निकाल लेना है।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
ये साइड में इसका जो है बैक के स्विच उसको निकाल लेना है। उसको निकालने के बाद धीरे धीरे आप इसकी जो सारी फिटिंग है उसको ये शिफ्टर के होते हैं बोल्ट लगे दो लगे होते हैं, इसको भी निकाल देना है। मतलब कि आपने धीरे धीरे ये फिटिंग खोलने के बाद आपको मैं बताऊंगा कि कौन से वो रिंग होते हैं जो आपने चेंज करने हैं, उसकी वजह से ही problem करती है। तो दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखना है आपने, जब भी आप इसको करते हो ध्यान से खोल लेना है, उसके बाद में रिंग चेंज करने और साथ में आपको क्या करना है कि जो इसके होते हैं ना यानी कि क्लच प्लेट होती है या फिर प्रेशर प्लेट होती है, उसको भी साथ में चेंज करो। अगर नहीं आप करोगे ना साथ में चेंज तो वो थोड़ी देर बाद ही फिर problem आ जाएगी, यानी कि कम से कम ये 4-5 महीने निकल जाएंगे तो उसके बाद में फिर जो है हार्ड की problem आएगी, उसको फिर जो शिफ्टिंग जो है हार्ड होगी। तो इसलिए बेटर यही है कि आप पूरे प्रोसेस के साथ इसको चेंज करो, इसके जो है gear रिंग उसको चेंज करो और साथ में जो है इसकी क्लच प्लेट और इसका प्रेशर प्लेट उसको भी चेंज करो, तो फिर ये कि एकदम सही रहेगा, फिर नहीं problem करेगा इतनी। तो चलो इसकी फिटिंग अभी ओपन हो ही रही है, तो फिर आपको मैं बताता हूँ इसका कौन से रिंग होते हैं।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
देखिए दोस्तों, आपके पास अभी जो है जे है, एक जे हो जो सामने आपको जो दिखाई दे रही है ना वो है इसकी मेन शाफ्ट, और जो दूसरी है साथ में वो काउंटर शाफ्ट। तो इसको अभी जो बैक gear की है वो निकालते हैं। ये देखिए, ये बैक gear की है, तो इसको भी हम साइड में रखते हैं। ये दोनों को हिलाकर बाहर निकालता हूँ। ये देखिए, ये भी आपने ध्यान रखना है, जो इसकी सील्स है ना उसको भी देख लेना, चेंज करना है। तो ये रही काउंटर शाफ्ट जिसके हम इसके ना synchronizer ring होते हैं वो आपको दिखाई दे रहे होंगे गोल्डन कलर के, तो उसको क्या आपने चेंज करना है, ठीक है। वो सामने दिखाई दे रहे हैं। फर्स्ट और सेकंड gear की जो है ना वो इसी पे होती है। तो ये इसका जो है फ्राई व्हील, तो फ्राई व्हील भी आप देख लो, ये देखिए जैसे थोड़ी ज़्यादा हीट हुआ हुआ है, ये भी हुआ है, तो वहाँ पे भी हुआ है, इतना आगे कि ज़्यादा नहीं है, अगर ज़्यादा हो तो आप इसको भी चेंज कर दो। तो क्लच प्लेट और जो इसकी ये प्रेशर प्लेट, इन दोनों को आपने क्या करना है, जब भी रिंग को डालना है तो इसको चेंज ही करना है, फिर आपकी जो है शिफ्टिंग की problem कभी नहीं आएगी। ये देखिए इसका जो बैरिंग है उसको भी आप चेक कर लो, अगर चेंज होने वाला है चेंज कर दो। तो और क्लच और प्रेशर ज़रूर चेंज करो। मैं तो इसका भी सब कुछ ही चेंज कर दूंगा कि बाद में दिक्कत ना आए। तो मैं इसका जो फ्राई व्हील, वो भी फ्राई व्हील की जो है जो बोल्ट लगे हुए हैं वो T45 से खुल जाएंगे, वो देखिए सामने आपकी।
तो उसके बाद में दोस्तों आपने ये भी चेक कर लेना है जो इसकी जो है सील होती है वो सामने लगी, तो इसको भी देख लेना है, अगर लीक हो रही है तो अभी तो आपने खोला है तो इसको भी आप चेंज कर दो। तो इसलिए इसको फ्राई बिल्कुल ज़रूरी है। तो ये देखो इसकी जो कॉस्ट है वो सामने है 1690 की, यानी कि बहुत ज़्यादा नहीं है। पहले तो बहुत कॉस्टली होते थे। ये जो रिंग हैं वो भी आप चेंज कर सकते हो, ये सील है वो भी आप चेंज करो, क्योंकि चेंज करो इतनी ज़्यादा महंगी तो है नहीं। तो ये श्लेग है ये भी 300 रुपये की है, जिससे पेस्टिंग होगी, वो भी आप चेंज कर दो। तो अभी मैं इसके जो है गिरारियों को निकालता हूँ। निकालने के बाद आपको रिंग भी दिखाऊंगा कि वो कैसे हैं। दोस्तों थोड़ी मैं वीडियो ऐसे ही जल्दी जल्दी बना रहा हूँ कि आपको सब कुछ पता चल जाए, क्योंकि अगर वीडियो ज़्यादा लंबी बनेगी तो आप क्या करोगे, देखोगे नहीं तो फिर पता कैसे चलेगा। तो थोड़ी सी स्पीड तो ज़रूर है वीडियो, लेकिन आपको एक एक मोमेंट जो है वो सभी आपको दिखाई देगी। तो ये ऊपर वाली गरारी और साथ में इसका बैरिंग वो चेंज करके आप उदाहरण ये है जो इसकी जो सील है वो निकाली है। ये देखिए इसकी कौन है उसको निकाला है, ये रही। तो अभी जो है फिर से ये गरारी टाइट होती है तो उसको भी आपने निकालना है। तो निकालने के बाद में आपको फिर आगे जो है वो रिंग ही दिखाई देगी, synchronizer ring, जिसको हमने चेंज करना है। दोस्तों इसका भी ध्यान रखना है कि टूटे नहीं, अगर टूट गई तो नहीं डालनी पड़ेगी आपको। इसको भी जब खोलते हो इसके बैरिंग वैरिंग जो है सभी चेक कर लो, क्योंकि अभी तो खुला है तो खुलने के बाद तो फिर आप अच्छे से इसको चेक करके फिर ही फिट करो, क्योंकि बार बार फिटिंग से अच्छा है कि एकदम इसको चेक कर लो। तो ये देखिए इसकी जो है ये भी करा रही है, ये भी, और उसके बाद में जो है जो वो रहे आपके सामने synchronizer ring. तो ये होते हैं, ये ऊपर से ना घिस जाते हैं, ये आपके सामने दिखाई दे रहे होंगे आपको। ये देखिए जहाँ से घिस जाते हैं तो घिसने के बाद में फिर जो है हमारी जो शिफ्टिंग है वो ये हार्ड हो जाती है। ये देखिए सामने वो घिसे हुए हैं ना वहाँ से, जहाँ से भी। तो आपको क्या है कि जहाँ घिसने के बाद फिर ये क्या रहेगा शिफ्टिंग की problem कि जो है जब भी चेंज करो, मतलब कि शिफ्टिंग करोगे gear को तीसरे से दूसरे पे या फिर दूसरे से पहले पे, तो आपको ये problem आएगी आएगी। तो ये चेंज कर दोगे, साथ में क्लच सेट जो है उसको चेंज कर दोगे तो आपकी जो है शिफ्टिंग की problem दूर हो जाएगी।
तो रिंग भी इतने ज़्यादा महंगे तो नहीं है, आपको पहले मैंने बताया रिंग 1690 रुपये का एक सेट है, तो इसमें दो डलते हैं, तो वो आपने दोनों का दोनों चेंज कर दो, फर्स्ट और सेकंड के। ये देखिए, ये भी ये इसके लॉक हैं, वो भी आपने क्या है अच्छे से चेक कर लेना है कि कोई भी चीज़ बिखरे ना। तो अभी हम इसको भी निकालते हैं। ये हमारे फर्स्ट gear के हैं, तो जो थे वो दूसरे gear के थे, तो हमने दोनों जो है चेंज करने। ये हमारा देख लेना कि काउंटर शाफ्ट में होते हैं, ठीक है, दोनों के दोनों काउंटर शाफ्ट में होते हैं, फर्स्ट और सेकंड। तो हमने क्या करना है, दोनों को अच्छे से साफ़ करके उसके बाद में बैरिंग भी नीचे वाला चेक कर लो। तो उसके बाद में अभी हम इसको synchronizer ring डालते हैं। ये रही इसकी कॉस्ट, फिर से बताता हूँ आपको, 1690 रुपये एक सेट की। तो अभी हमने पहली गरारी डाली, उसके बाद में जो रिंग है वो डालेंगे। ये देखिए दोस्तों न्यू वाला, इसमें देखो तो उसमें थोड़ा सा जो घिसा हुआ था ना, उसी वजह से problem कर रही थी, तो इसको हमने डाल दिया। इसका दोस्तों मुंह देख लेना कि ऊपर की साइड को हमने रखा हुआ है, जो मतलब कि चौड़ाई वाला हिस्सा है वो नीचे, जो थोड़ा सा कम है वो ऊपर। तो उसके बाद में जो है ये भी आपने ध्यान रखना है कि जो उसकी ये देखिए ऐसे उल्टी रखनी है, यानी कि ऊपर वाली साइड को नहीं रखना आपने। जो इसका होता है कि मतलब कि आप देख ही सकते हो कि जो आपको मिला है ना, जो जैसे ये गरारी बनी हुई है, तो वो आपने क्या करना है कि जो गरारी बनी हुई है वो ऊपर और जो दूसरा स्लीव वाला हिस्सा है वो नीचे। तो उसके बाद में इसको हम बोलते हैं की होती है ये, इसको भी आपने ऐसे लगाना है। ये देखिए ये भी लॉक की होते हैं। तो उसके बाद में इसके ऊपर रिंग डालना है। ये देखिए ये दोनों साइड में होता है, जो ये जो लॉक है ना, लो ये रिंग दोनों साइड में, इस साइड भी और उस साइड भी।
तो उसके बाद में ये देखिए हमने उल्टा डाला है, यानी कि जिसमें जो रिंग बने हुए हैं ना, वो जैसे गरारी है, जो गरारी वाला हिस्सा ऊपर आएगा ऊपर। अगर आप इसको चेंज कर दोगे तो आपको problem आएगी बाद में। तो इसको दोस्तों अच्छे से आपने क्या करना है, बिठाना है गरारी को, क्योंकि इसके ऊपर एक लॉक भी लगेगा। तो आपके सामने सब कुछ आज मैं बताऊंगा कि कैसे। ये देखिए ये एकदम फिट हो गया। उसके बाद में थोड़ा सा इसको ये देखिए लॉक वाली जगह है ना जहाँ पे, तो उसको लेकर आना है। तो आपको थोड़ी सी अगर हल्की सी शर्ट भी मारनी पड़े तो आप मार सकते हो। तो ये देखिए अभी इसमें हम लॉक बैठाएंगे, ये जो हिस्सा है ना जहाँ पे लॉक आएगा एक, तो ये भी ध्यान रखना है कि अच्छे से फिट हो जाए, ऐसा ना हो कि बाद में problem करे अगर लॉक अच्छे से ना बैठा तो। तो ये देखिए लॉक जो अभी मैं डालने वाला हूँ, आसानी से डल जाता है, मतलब इसको इसमें इतना ही फोर्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देखिए आपके सामने ही है। तो बस एक बार लगाकर बाद में चेक कर लेना है कि अच्छे से लगा है या नहीं लगा है, क्योंकि अगर नहीं लगा तो बाद में दिक्कत आएगी कि आप ट्रांसमिशन को जो है ऊपर भी फिट कर दोगे, फिट करने के बाद में अगर ये इसको कोई problem आती है तो गरारी जो है हो सकता है, क्योंकि इतनी फोर्स से चलती है तो हो सकता है गरारी भी ऊपर नीचे हो जाए। तो इसलिए आपको ये लॉक चेक कर लेने हैं कि एकदम अच्छे से लगे कि बिखरे नहीं बाद में। ओके, तो दोस्तों ये भी हमारी फिट होगी। ये देखिए लॉक अच्छे से बैठा हुआ है, ठीक है। अभी ये भी फिट हो गई। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे जो दूसरा सेट था ना हमारा synchronizer ring का, वो डालेंगे। तो अभी इसका देखना कि इसको किस साइड में हमने रखना है। ये देखिए उसको पहले वाले को हमने जो चौड़ाई वाला हिस्सा था वो नीचे रखा हुआ था, अभी हम क्या करेंगे चौड़ाई वाला हिस्सा ऊपर रखेंगे। तो देखिए synchronizer ring कितने आसानी से हमारे यहाँ पे फिट हो गए। तो उसके बाद में जो है ये पहले हैं और ये नए वाले हमने डाल दिए। अभी इसका जो बैरिंग है वो डालना, उसके बाद में जो है उससे थोड़ी सी छोटी गरारी, सीधी आप निशानी रख सकते हो। अगर आपने पहली बार ओपन किया है तो आपने क्या करना है कि जो सबसे बड़ी गरारी है वो नीचे, उसके बाद में थोड़ी छोटी, फिर उसके छोटी, ऐसे मतलब धीरे धीरे आपने क्या करना है लाइन बाय लाइन छोटी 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 गरारी करते रहोगे तो आपकी फिटिंग एकदम अच्छी हो जाएगी।
तो दोस्तों ऐसे ही आपने करना है। तो अभी मैं इसको जैसे निकाला था वैसे ही हम इसको भी फिट भी करेंगे। तो ध्यान रखना है कि इससे जैसे आप प्रेस से कर रहे हो या फिर वैसे भी कर रहे हो तो बैरिंग का ध्यान रखना है आपने कि बैरिंग ना टूटे। तो चलो मैं तो प्रेस से कर रहा हूँ तो ध्यान से ही कर रहा हूँ, तो आप भी ऐसे ही करना है। अगर बैरिंग टूट गया तो आपको नया डालना पड़ेगा। तो उसके बाद में ये गरारी फिट होने के बाद में ये कोन होती है उसको हमने डाला है स्लीव को। तो उसके बाद में ये गरारी है इसका भी देखना जो चौड़ाई वाला हिस्सा है ऊपर तो नीचे जो है कि वो टच हो जाए, क्योंकि उस काउंटर शाफ्ट और मेन शाफ्ट दोनों की गरारी एक दूसरे से टच होती है, तो उन्होंने उतना का गैप छोड़ा हुआ है कि आसानी से टच हो जाए। तो इसको भी हम करते हैं, फिट करते हैं। देखिए दोस्तों, हाँ अभी ये भी फिट हो गई। तो उसके बाद जो है अभी हम इसका जो ऊपर वाला बैरिंग निकाला था उसको हम फिट करेंगे। तो उसको फिट करने के बाद जो हमारी ये जो काउंटर शाफ्ट है एकदम फिट है, तो फिर फिटिंग के लिए तैयार हो जाएगा ट्रांसमिशन हमारा। तो अभी हम इसको चलो डालते हैं बैरिंग को। तो बैरिंग का भी ध्यान रखना है कि अगर आप हल्के हल्के ही करोगे तो फिर तो ठीक है, अगर आप ज़्यादा ज़ोर से करोगे ये भी टूट सकता है। तो आपने इसको भी क्या करना है, ध्यान से ध्यान से फिट करना है आपको ने इसको, नहीं तो ये भी आपको नया ही डालना पड़ेगा। तो अभी जो हमारी काउंटर शाफ्ट है ये एकदम फिट है, synchronizer ring इसके जो है चेंज हो गए। तो अभी हम इसकी जो सील है इसको भी मैंने चेंज किया हुआ है, आपको मैंने पहले ही बताई थी, तो इसको भी चेंज कर लिया है कि ताकि ये भी बाद में दिक्कत ना करे, लीकेज ना करे। तो आपने इसकी जो सारी सीलें वो चेक कर लेनी है बाद में। जैसे gear की है, gear वाली होती है जो मतलब कि एक्सल की सील, तो आपने उसको भी चेंज कर लेना है। अगर आपको लगती है उसमें भी कोई problem है, चेक कर लो एक बार। तो ऐसे ही बाद में चलो इसको जब हम डालेंगे ना ध्यान से डालना है कि ऐसा ना हो कि सील हमारी जो नई वाली वो भी लीक हो जाए। तो आपने बहुत ध्यान से इसको बीच में रखना है इसको। तो अभी देखो हमारा ये है थोड़ा सा ऊपर है अभी, तो कोई बात नहीं, हम इसको भी करते हैं। ये देखिए कोई दिक्कत की बात नहीं, ये थोड़ा सा टाइट हो जाता है क्योंकि बैरिंग डलता है ना। ये देखिए बैरिंग है आपके सामने, तो स्लीव में जाना है तो फिर थोड़ा सा तो दिक्कत हो, मतलब कि थोड़ा सा तो टाइट होगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप इसको थोड़ा सा करके ये देखिए आपके सामने ये एकदम फिट है, घुमा कर देख रहे हैं हम। तो ये देखिए जो आपकी जो है शिफ्टर वो भी लगे हुए हैं, जो आपका वो है। ये देखिए अभी जो है ना बैक gear की गरारी उसको हम फिट करते हैं। तो दोस्तों इसको फिट करने के बाद आपने एक चीज़ का और ध्यान रखना है, क्योंकि अगर ये चीज़ रहेगी तो आपको फिर से जो है ऊपर वाला इसका टापा वो निकालना पड़ेगा। ये जो है ना एरो, ये आपको सामने दिखाई दे रहा है, इसकी बिल्कुल सेम ऊपर ना आपने इसका जो है जहाँ पे बोल्ट लगना है तो उसका जो होल है उसको रखना है, क्योंकि अगर आप वहाँ पे रख लोगे तो फिर आपको कोई भी problem नहीं आएगी कि इसका कहीं मतलब कि वहाँ से कि जहाँ पर हो गया जहाँ वहाँ पर हो गया। तो आपने क्या करना है, वहाँ से आपने सीधा इसको रखना है। अगर रखोगे तो एकदम सामने आपके वो आएगी बोल्ट जो है जहाँ पे लगना है।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो इसको भी हमने अभी टाइट कर लिया। टाइट करने के बाद ये भी हमारा फिट है। तो अभी दोस्तों इसको साफ़ कर लेना आप अच्छे से, तो फिर इसके ऊपर पेस्टिंग करके इसको फिट कर देंगे। ये देखिए आपका शिफ्ट हो रहा है एकदम। तो आपने जो इसको साफ़ कर लेना है अच्छे से, साफ़ इसको भी और उसको भी, दोनों को साफ़ करने के बाद इसके ऊपर हम फिट करेंगे। हाँ, तो ये अभी मैंने पेस्टिंग भी लगा दी। तो अभी इसका जो ऊपर वाला हिस्सा इसको मैं फिट करता हूँ। लो दोस्तों ये भी फिट हो गया। अच्छे से बैठा लेना इसको। ये देखिए फिर जैसे जैसे आपने फिटिंग खोली थी तो वैसे वैसे आपको फिट कर लेना है। तो ये देखिए जो बोल्ट है मैंने आपको बोला था, अभी देखो मैंने कुछ भी नहीं किया क्योंकि मैंने पहले ही उसको अच्छे से कर दिया, तो फिर सीधा था सीधा ही लग गया। तो अगर मैं उसको इस साइड पे कर देना या उस साइड पे कर देता उसका होल, तो फिर क्या दिक्कत होनी थी कि मेरे को फिर से इसको निकालना पड़ना था। तो निकालने के बाद फिर इसको मैंने वहाँ से पूरा सीधा करके फिर बैठाना था। तो इसलिए उसको आप चेक करके फिर ही करो, फिर आपके लिए आसान है। तो अभी ये 12 नंबर के बोल्ट हैं सभी, तो इसको हम टाइट कर लेंगे। टाइट करने के बाद ऊपर वाली जो फिटिंग है लॉक वाली, वो इसको साफ़ करने के बाद लॉक फिट करेंगे। फिर आप जैसे जैसे आपने खोला था वैसे वैसे ही आपने इसको फिर से फिट कर लेना है। दोस्तों प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। तो मैं वीडियो को जारी रखता हूँ। तो ये देखिए आपने इसके ऊपर जो है स्लीव वो रखनी है, उसके बाद में जो इसका लॉक है वो भी आपने डालना है।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
एक बार मिलाने के बाद आप इसको अच्छे से चेक कर लो कि टाइट हो गए हैं। टाइट होने के बाद इसकी जो है ऊपर वाली फिटिंग वो आपको दिखाते हैं कैसे करनी है। ये देखिए ऊपर वाला बाद में लॉक को आपने डालना है।
इसको भी दोस्तों चेक करना है कि अच्छे से ये भी फिट हो जाए, क्योंकि ये भी लॉक है तो लॉक इसका कट बना हुआ होता है, तो आपने उस कट में ही डालना है, ऊपर मत छोड़ना। तो अच्छे से इसको भी चेक कर लो कि ये लॉक में बैठ गया है कट में। हाँ तो ठीक है। तो इसके बाद में जो आपकी जो फिटिंग रहेगी वो भी आपको मैं सभी कुछ दिखाऊंगा कि कैसे कैसे इसकी फिटिंग है। ये देखिए अच्छे से बैठ गया, मैंने चेक कर लिया इसको। तो उसके बाद में जो है इसको भी साफ़ कर लो। ये देखिए इसकी भी अच्छे से सफाई करके, क्योंकि इसमें शिफ्टर डालना है तो इसको भी पेस्ट करके फिर ही हम लगाएंगे। दोस्तों आपको मैं पूरी डिटेल में बता रहा हूँ कि क्या क्या करना है क्या क्या नहीं, क्योंकि स्टार्टिंग से लेकर आप तक वही थोड़ी वीडियो ज़रूर थोड़ी सी लंबी बनी है, लेकिन आपको पूरी डिटेल में मतलब पता चलेगा कि आपने क्या क्या करना है। कोई भी मैंने इसमें स्किप नहीं किया कि आपको कि मैंने छोड़ दिया हो कि ये पार्ट जो है रहने दो या ऐसे उसे, सारा आपको दिखाई दे रहा है। तो अभी हम इसका जो शिफ्टर है उसको डाल रहे हैं, इसको भी अच्छे से पेस्ट कर लेना है आपने, पहले मैंने किया हुआ है। पेस्ट करने के बाद ही इसकी जो मैं फिटिंग कर रहा हूँ। तो ये भी आपने क्या करना है कि न्यूट्रल में रखना है। न्यूट्रल में रखकर, क्योंकि सामने आपका जो है gear ट्रांसमिशन पड़ा हुआ उसके जो है वो भी हमने न्यूट्रल में ही रखकर फिटिंग की थी, तो इसको भी हम क्या करेंगे न्यूट्रल में ही रखेंगे। तो न्यूट्रल में रखने के बाद इसको सीधा का सीधा ही हम डाल देंगे और साथ में जो है इसके साइड वाले बोल्ट वो भी लगाने हैं, सामने वाले भी लगाने हैं, क्योंकि अगर साइड वाले नहीं लगाओगे तो आपका जो gear है न्यूट्रल ही रहेगा, gear नहीं डलेगा। ये देखिए सामने वाली साइड में 4 बोल्ट होते हैं, तो आपने चारों के चारों डालने हैं।
हाँ तो देखिए ऊपर वाली जो फिटिंग है उसमें भी आपने अच्छे से इसको साफ़ करके तो फिर इसको पेस्ट करने के बाद ही फिट करना है। ये देखिए ये प्लेट है, इसको भी आपने देखना वो सामने उसके कट के बीच में ही कट रखना है। ये देखिए सामने है ना, तो इस कट में जब आप रखोगे उसके बाद में बोल्ट लगा लो। बोल्ट लगाने के बाद जो है नीचे नहीं जाएगी, ये जो है जब शिफ्ट करेंगे ना तो ये नीचे ऊपर नहीं होगी, तो इसलिए इस कट में ज़रूर डालना है। तो इसको भी अच्छे से आप टाइट कर लो, एक बार चेक भी कर लो टाइट करने के बाद कि अच्छे से टाइट हो गया। तो टाइट करने के बाद आपने क्या करना है, इसका ऊपर वाली गरारी लगानी है। ये जो हमने इसका बैक gear का स्विच निकाला है उसके भी देखिए, उसको भी थोड़ी सी हमने जो है पेस्टिंग करने के बाद ही फिट किया है। क्योंकि ये जो है ना पॉइंट, ये सभी इसलिए मैं बहुत बता रहा हूँ क्योंकि जहाँ से जो है ऑयल जो है निकल सकता है बाहर, क्योंकि ये जहाँ से भी निकल सकता है तो शिफ्टर से भी निकल सकता है, तो बाद में ना लीकेज रहेगी तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। क्योंकि अगर आप काम कर रहे हो तो फिर अच्छी सफाई से करोगे तो फिर ही अच्छा रहेगा। तो फिर यही है कि इसकी जो लीकेज ना हो, तो फिर इसीलिए हमने इसको क्या कर रहे हैं, सिलेक्ट लगा रहे हैं। तो अभी इसकी जो फिटिंग है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। ये देखिए आपके सामने है, ये देखिए इसमें देखिए ये एक ही है गोल्डन कलर का, तो इसको आपने ऐसे रख देना है, तो ये आपके लिए ये फिट है। तो एक ये गिरा रही है, ये इसके ऊपर आ जाएगी। इसके बीच में जो है दो बैरिंग है, कट कट है, मतलब कि है तो एक ही, मतलब पूरा है पर दो है, और दोनों ने बनाया हुआ है साइज इसके लिए कि आधा आधा।
तो ये देखिए आपने इसका कोन का हिस्सा लगाना है और जो है सामने ये देखना है, इसमें भी ना जो ये जो स्लीव है तो इसका जो है प्लेन वाला हिस्सा वो ऊपर वाली साइड में आएगा, जो थोड़ा सा चोर्स बना हुआ है, मतलब चोर्स नहीं बना हुआ यानी कि थोड़ा नुकीला बना हुआ है, वो आपने क्या करना है नीचे वाली साइड में। तो इसको साइड साइड में एक ना बोल्ट लगा हुआ है 10 नंबर का, उसको लगा देना है। ऊपर इसमें भी आपने क्या करना है, लॉक लगा होता है उसको लगाना है। तो देखिए ये जो है बोल्ट इसको भी लगा दो। लगाने के बाद ये 30 नंबर का होता है, लगाने के बाद अच्छे से टाइट करके बाद में इसमें लॉक लगा दो। जो ऊपर वाला है इसमें भी लॉक है, और मैंने आपको बताया था ना जो शिफ्टर का भी होता है तो उसको भी क्या करना है 10 नंबर का, इसको भी फिट कर देना है। ये देखिए लॉक, इसका भी आपने क्या करना है कि जो प्लेन वाला हिस्सा है वो नीचे वाली साइड, और थोड़ा सा ना इसमें थोड़ा गुलाई सी बनी होती है तो उसको क्या करना है ऊपर वाली साइड में। ये सब कुछ मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आपको कोई बाद में खोलने के बाद कोई दिक्कत ना आए, कि आप एक बार वीडियो देखो और उसमें सब कुछ आपको पता चल जाए। फुल डिटेल में आपको वीडियो बता रहा हूँ मैं। अभी हम जो है 30 नंबर का आपको मैंने बोल्ट बताया था तो उसको हम फिट कर लेते हैं अच्छे से। ध्यान रखना है इसमें अगर गन से लगे हुए हैं तो आप इसमें हाथ मत डाल देना, वरना कट जाएगी उंगली, तो ध्यान रखना है। इसको भी चेक कर लो एक बार, उसके बाद ही लॉक करना। ओके, तो अभी ये भी हमारी जो है फिटिंग हो गई। उसके बाद उसको जो ऊपर लगाना है इसका जो है कैप, उसको भी हमने क्या करना है साफ। पहले ये जो था ना मैंने बोला था आपको शिफ्टर का बोल्ट 14 नंबर का, उसको भी आपने लगाना है। अगर भूल गए तो न्यूट्रल ही रह जाएगी गाड़ी, तो इसलिए आपने को क्या करना है इसको भी लगाना है।
जी देखिए, एक इस जहाँ पे है, एक वो सामने लगा हुआ है जो है जहाँ पर होल है ना, तो एक वहाँ पे है जो वो 14 नंबर का है और ये जो है 12 नंबर का है। तो दोनों आपने लगाने हैं, फिर ही आपके जो गाड़ी के gear हैं वो चेंज होंगे, नहीं तो वहाँ पर ही रह जाएंगे न्यूट्रल के न्यूट्रल। इसको भी हाथ से चेक कर लो कि कहीं ढीले तो नहीं। तो अभी हमारा तो जो ट्रांसमिशन है पूरा का पूरा कंप्लीट है, बस इसके ऊपर जो है कैप लगना है, तो कैप भी अभी लग गया। तो अभी जो है हमारा ट्रांसमिशन इसको टाइट करने के बाद एकदम फिट है। तो ध्यान रखना है इसके ना नीचे भी 3 बोल्ट होते हैं 12 नंबर के, तो वो भी आपने जैसे खोले हैं वैसे फिट कर लेना, क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में वो पहले ही खोल लिए थे तो मैंने उसकी आपको वीडियो दिखाई नहीं। तो अभी मैं फिट करने के जब फिट करूँगा ना तो वो ज़रूर आपको बताऊँगा कि कहाँ पर लगे होते हैं। नीचे वाली साइड में होते हैं जहाँ पे इसका जो है क्लच बैरिंग लगा होता है, क्योंकि उससे पहले तो आपका वैसे खुलेगा ही नहीं, तो अगर आपने वो खोले हैं तो फिट भी ज़रूर करना है। ये देखिए अंदर वाली साइड में 3 बोल्ट लगे होते हैं, उसके ऊपर बाद में जो है जहाँ पे जो निकाला हुआ है जहाँ पर क्लच बैरिंग होता है, तो उसकी भी आपके क्लच बैरिंग भी फिट करना है। तो वो मैं अभी चलो आपको नहीं बता रहा। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर प्लीज़ आपको वीडियो ये अच्छी लगी है, आप फुल डिटेल में आपको बताई है, तो प्लीज़ आप क्या करो, मेरी वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना, और साथ में जो है सब्सक्राइब वाला बटन उसको दबा देना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल पे कर देना। Thanks for watching my video.